दुनिया भर में डॉक्टरों को प्राण रक्षक माना जाता है, लेकिन महाराष्ट्र के सतारा में एक ऐसा डॉक्टर सामने आया जिसे डॉक्टर डेथ का नाम दिया गया। इस डॉक्टर की कहानी इतनी खौफनाक थी कि पुलिस भी चौंक गई। डॉक्टर ने पुलिस को बताया कि उसने पाँच औरतों को जिंदा दफना दिया और उनकी कब्रों के ऊपर नारियल का पेड़ भी लगाया था। डॉक्टर डेथ के इस सनकी रवैये का खुलासा 2016 में हुआ, जब उसे पुलिस ने कत्ल के मामले में गिरफ्तार किया। पुणे के करीब 120 किलोमीटर दूर सतारा में रहने वाले इस कातिल डॉक्टर की पहचान संतोष पॉल के रूप में की गई। कातिल डॉक्टर ने पुलिस को अपने कबूलनामे में बताया कि वो साल 2003 से ऐसी वारदातों को अंजाम देता आ रहा है। संतोष पॉल पेशे से इलेक्ट्रोपैथ था और उसके पास bachelor of electro homeopathy medicine and surgery यानी कि बी ई एम एस की डिग्री थी। इसके अलावा उसने वाई के घोटा वाडेकर अस्पताल में आठ साल काम भी किया था, लेकिन वहाँ काम करने वाले सीनियर डॉक्टरों का मानना था कि वह मेडिकली सर्टिफाइड नहीं था। संतोष खुद को डॉक्टर बताने के साथ-साथ समाज सेवी और आरटीआई एक्टिविस्ट भी बताता था। संतोष पॉल का अपराध तब सामने आया जब मई 2016 में वेलम गांव की आंगनवाड़ी कार्यकर्ता मंगला जेधे लापता हो गईं। मंगला जेधे के परिजनों ने इसका आरोप संतोष पॉल पर लगा दिया था। शिकायत में नामजद होने के बाद पुलिस ने उसे पूछताछ के लिए बुलाया, लेकिन सबूत न होने की वजह से उसे छोड़ दिया गया। मामले में चल रही जांच में सामने आया कि मंगला की आखिरी फोन लोकेशन संतोष पॉल के फार्म हाउस के पास दिखी और मंगला का फोन ज्योति नाम की महिला नर्स के पास से बरामद किया गया। इसके बाद पूछताछ में ज्योति ने बताया कि संतोष पॉल ने ही मंगला जेधे की हत्या की और उसके शव को दफना दिया। उधर संतोष को जैसे ये सब पता चला तो वह मुंबई भाग गया। ज्योति ने जो पुलिस वालों को जगह बताई थी, जब वहां खुदाई की गई तो एक कंकाल बरामद हुआ और लैब रिपोर्ट्स में साबित हो गया कि वो कंकाल मंगला का ही था। 11 अगस्त को गिरफ्तारी के बाद संतोष ने बताया कि उसने 13 सालों में पाँच महिला और एक पुरुष की हत्या की। इसके बाद चारों महिलाओं के कंकाल बरामद किए गए। एक पुरुष का कंकाल बरामद नहीं हुआ क्योंकि संतोष ने उसकी लाश नदी में फेंक दी। उसने बताया कि वह महिलाओं को नशे का इंजेक्शन देता था, फिर नशे की हालत में रहने के दौरान ही उन्हें फार्म हाउस में दफना देता था।
साथ ही लाशों के सड़ने की गंध छुपाने के लिए उसने कुछ मुर्गियां भी पाल रखी थी। पुलिस ने इस doctor डेथ के घर से नशीली दवाएं, इंजेक्शन, ईसीजी मशीन और आरटीआई से जुड़े कुछ दस्तावेज भी बरामद किए थे। संतोष पॉल ने बताया था कि वह हर हत्या के बाद एक जेसीबी बुलाता था और नारियल के पेड़ों को लगाने के लिए गड्ढे खुदवाता था, लेकिन इन गड्ढों में लाशें दफनाकर उनके ऊपर नारियल के पेड़ लगा दिया करता था। तो दोस्तों, आज हमने सुना एक ऐसे doctor डेथ की कहानी जिसके बारे में आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते थे। एक ऐसा doctor जो महिलाओं को जिंदा दफना देता था। चलिए इसी के साथ आज के एपिसोड का दी एंड करते हैं। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया या आपको आज की कहानी पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कल मिलते हैं एक नई चौंका देने वाली कहानी के साथ, लेकिन तब तक डरना मना है।